नमस्कार दोस्तों, आज हैं हम अलेवा गांव में और यहाँ पर विकलांग गौशाला है विकलांग गौओं के लिए। और यहाँ पर हमारे पास खबर आई कि एक वैद्य जी हैं कुलदीप जी, आज उनसे मिलेंगे, उनके विचार सुनाएंगे। और यहाँ पर जो विकलांग गौवें हैं उनकी सेवा की जाती है। अगर किसी को कोई भी रोग है किसी तरह का तो वैद्य जी से मिल सकते हैं। और यहाँ पर काफ़ी मात्रा में औषधियाँ भी उगाई जाती हैं जो हमारे रोगों को दूर करने के लिए काफ़ी लाभकारी होंगी। उनकी भी जानकारी हम आपको वैद्य से दिलवाएंगे। जब तक हमारी वीडियो के साथ बने रहें। धन्यवाद। वैद्य जी राम राम।
राम राम जी।
वैद्य जी, आजकल एक जो हमारी माताएं बहनें हैं, उनके अंदर एक प्रॉब्लम होती है leucorrhoea,
हाँ जी, बिल्कुल होती है, हाँ, Swet pradar.
जिसको प्रदर भी बोल देते हैं। हाँ
हाँ जी,
तो इसका कोई परफेक्ट इलाज है?
बिल्कुल है,
उसका बताने का कष्ट करें क्या?
ज़रूर करेंगे। किसी बहन बेटी का भला होए और हमारा नाम होए, हमारी गौशाला का नाम होए, क्यों नहीं बताएंगे।
हाँ हाँ बताओ। हम्म
इसके अंदर एक औषधि है, छोटी दूधी यूज करोगे तो भी प्रदर प्रदर चला जाएगा, Swet pradar, छोटी दूधी जिसको हम बोलते हैं।
हम्म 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 हम्म
अगर किसी भाई को ये बोल रहे यूट्यूब पे झूठ बोल रहा है, किसी को शक है तो यूज करके देख लो, एक हफ्ते में टनाटन।
हम्म
और तीन तीन महीने अगर रेगुलर कंटिन्यू यूज करोगे ना, इसका पाउडर बना के एक चम्मच सुबह शाम लस्सी के साथ ले लो या पानी के साथ ले लो, प्रदर जड़ से ख़त्म।
दूधी का। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, उन माता बहनों को क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए जिनको ये शिकायत होती है?
उनको एक तो गर्म चीज़ों का परहेज होता है इनके अंदर।
हम्म
गर्म चीज़ों में कैसे आ गया, मोटा अनाज नहीं खाना चाहिए, गर्म अनाज।
हम्म हम्म
ज़्यादातर लस्सी के ऊपर जोर दो, ठंडी चीज दही खाओ, लस्सी पे।
जो ठंडी तासीर की चीज़ें उनका प्रयोग करना चाहिए।
हाँ जी हाँ, हाँ जी हाँ जी। और जौ का पानी पियो, एक चम्मच जौ डालो, एक कांच का गिलास लो।
अच्छा, नहीं, आजकल जो मॉडर्न महिलाएं हैं वो फास्ट फूड जंक फूड खाती हैं, उनको बिल्कुल बंद कर देना चाहिए ये चीज़,
हम्म हाँ जी बिल्कुल, उस उसी से तो बीमारी होती है। मेन कारण तो यही है, बीमारियों का मेन कारण यही है जी, fast food, Junk food.
junk food. अच्छा, इसकी वजह क्या है जिसके कारण महिलाओं में अधिकतर रोग होता है?
समझा नहीं मैं,
वजह क्या है, कारण क्या है इसका?
वजह यही है खान पान।
खान पान।
हाँ, अगर आप आयुर्वेद के दो चार नियम फॉलो कर लोगे ना, जैसे हम अकेले गेहूं खाते हैं, अकेले आप गेहूं खाने बंद कर दो, आधे रोग तो वैसे चले जाओगे, करके देख लो कोई।
हम्म हम्म हम्म
गेहूं खाने बिल्कुल बंद कर दो।
ठीक।
और अगर भाई कोई गरीब आदमी है, गेहूं खाए कब चने कितने खावेगा, तो उसके लिए गेहूं चना में घेर लो, यो चने बना लो,
हम्म गोचनी बना लो या गेहूं के साथ जौ पीस लो या गेहूं के साथ बाजरा कर लो।
जौ पीस लो, गेहूं चना जौ, इनकी मात्रा बता देता हूँ मैं।
हम्म
दस किलो गेहूं ले लिया आपने, उसमें दो किलो चने डाल दो, एक किलो जौ डाल दो, उसमें पूरा परिवार खा सकता है और बहुत पौष्टिक खाना होता है ये।
हम्म हम्म ठीक ठीक ठीक।
इसमें हार्ट अटैक से बचोगे आप, कोलेस्ट्रॉल से बचोगे, हर चीज़ से बचोगे।
हम्म ठीक है, धन्यवाद वैद्य जी।